दूसरी तरफ सुनारिया जेल से बाहर पैरोल पर आए गुरमीत राम रहीम सिंह के असली नकली के आरोप लगाने वाली याचिका को पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। साथ ही साथ एडवोकेट कनिका आहूजा ने बताया है कि याचिका में आरोप लगाया है कि पैरोल पर बाहर आया गुरमीत राम रहीम सिंह नकली है और असली किडनैप हो चुका है और इसकी जांच की जाए। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि हाईकोर्ट ने कड़ा रुख अपनाते हुए याचिका दायर करने वाले डेरा प्रेमियों को फटकार लगाई है और याचिका को खारिज कर दिया है। इसी बारे में खास बातचीत की है हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट की एडवोकेट कनिका आहूजा से। देखिए।
गुरमीत राम रहीम के मामले में आज पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में क्या कार्रवाई हुई, इस मेरे साथ हैं एडवोकेट कनिका आहूजा। इनसे जानते हैं कि आज अदालत में इस मामले में क्या कार्रवाई।
आज एक पिटिशन कुछ पिटिशनर्स द्वारा डाली गई थी जिसमें प्रेयर ये की गई थी कि जो राम रहीम अभी पैरोल पे बाहर हैं वो एक नकली राम रहीम है, जो कि एक डमी राम रहीम है और असली राम रहीम को किडनैप कर लिया गया है। इस तरह के फ्रिविलस एलिगेशंस के साथ एक पिटिशन हाई कोर्ट में फाइल हुई थी जिसकी जो आज लिस्टेड थी और कोर्ट ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशंस के साथ इस पिटिशन को डिसमिस किया है और पिटिशनर्स को कहा है कि आपके ऊपर कॉस्ट लगाई जानी चाहिए और अगर फर्दर ऐसी कोई भी पिटिशन डाली गई तो वो कॉस्ट के साथ डिसमिस कर दी जाएगी, because this is an abuse of process of law, जहां आपका कोई लोकस नहीं बनता, पिटिशन कोई मेंटेनेबल नहीं है और विदाउट एविडेंस एजम्पशंस के बेसिस पे बिल्कुल झूठी बातें लिखकर कोर्ट ने इतना तक कहा कि आप लोगों ने एक फिक्शन मूवी की तरह, और कोर्ट ने ये भी कहा कि लग रहा है कि आप कोविड के टाइम में बहुत फिक्शन मूवीज देखकर आए हैं और वही कहानी आप पिटिशन में लिख दी है। वकील को भी कहा कि आप ऐसी फ्रिवलेस पिटिशंस लेने से पहले एक बार देखें कि उसमें क्या लिखा है।
कनिका जी, जो याचिका दायर की गई थी उसमें अदालत से क्या प्रेयर की गई थी और क्या एलिगेशन लगाए गए थे?
देखिए, उनकी प्रेयर ये थी, एलिगेशन जो मैं आपको बता चुकी हूँ कि राम रहीम जो पैरोल पे बाहर है वो एक डमी राम रहीम है, असली राम रहीम किडनैप हो चुके हैं और इसी को लेके उन्होंने एक रिप्रेजेंटेशन डाली थी कि इसकी जांच होनी चाहिए। कोर्ट ने स्पेसिफिकली उनसे, और जो उनके इसके ग्राउंड्स हैं वो ग्राउंड्स ये हैं कि क्यों हमें लगता है कि वो डमी है, क्योंकि उनकी जो फिजिकल अपीयरेंस है वो चेंज हो गई है। कुछ वीडियोज हैं जिसमें उनकी हाइट चेंज हो गई है, उनके चेहरे का दिखने का ढंग चेंज हो गया है, फिजिकल अपीयरेंस चेंज हो गई है और इसलिए हमें लगता है कि वो डमी है। कोर्ट ने उनसे स्पेसिफिकली कहा कि क्या फिजिकल अपीयरेंस चेंज होना जाने से पर्सन चेंज हो जाता है? आप ह्यूमन क्लोनिंग की बात कर रहे हैं जो कि इम्पॉसिबल है और इसीलिए पिटिशनर्स को स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशंस के साथ ये भी कहा गया कि आप अपनी पिटिशन या तो विड्रॉ कीजिए, नहीं तो इस पे कॉस्ट लगेगी।
और इसीलिए कोर्ट ने कहा कि पिटिशन डिसमिस है। इसमें हनीप्रीत को और पीआर नैन को पार्टी बनाया गया था। हम हनीप्रीत की तरफ से पेश हुए। हमने कोर्ट में एक पुराना ऑर्डर दिखाया जो कि दो साल पहले भी इस तरह की एक पिटिशन हाई कोर्ट में आई थी, जिसमें यह कहा गया था कि जेल में ram rahim को खतरा है। वो पिटिशन भी 50,000 कॉस्ट के साथ डिसमिस हुई थी। वो कोर्ट का ऑर्डर हमने दिखाया क्योंकि वन ऑफ द पिटिशनर जो आज पिटिशन जिसने डाली है वो उस समय भी पेश हुआ था। तो ये एक तरह का पार्टी है जो फ्रिवलेस केसेस ही डालती रहती है, misuse of process of law करके पब्लिसिटी लेना चाहते हैं और अल्टीरियर मोटिव से, जो इनके मोटिव्स हैं वो अल्टीरियर मोटिव्स हैं, they don't have anything to no grievance, सिर्फ कोर्ट का समय बर्बाद करना चाहते हैं। और इसलिए कोर्ट ने कहा कि आपको इस समय बर्बाद करने के लिए पेनल्टी पे करनी पड़ेगी।
कनिका जी, अदालत ने कोई पेनल्टी भी लगाई है?
देखिए, जो उनकी बातें पिटिशन में लिखी थी वो बहुत ही मेलिशियस, फ्रिवलेस, बेसलेस थी। कोर्ट ने स्टेट से भी पूछा कि आपके क्या इंस्ट्रक्शंस है और स्टेट ने बहुत स्पेसिफिकली कहा कि दिस इज इम्पॉसिबल कि कोई फेक ram rahim आ जाए। वो चार साढ़े चार साल से जेल में है। जेल में कोई बंदा ऐसे ही नहीं चला जाता, उसकी आइडेंटिटी का पूरा जांच होती है और इसके बाद वो जाता है। वो अगर पैरोल पे आए हैं तो भी जेल अथॉरिटीज के अंडर ही हैं, ऑफिशियल्स की निगरानी में ही वो पैरोल पे बाहर पे हैं। और डुप्लीकेट हो जाने का कोई एविडेंस ही नहीं है। हाउ इज इट पॉसिबल कि एक पर्सन की फिजिकल अपीयरेंस चेंज हुई है इसलिए आप कह दो कि वो फेक है। इसलिए बहुत ही मेलिशियस और फ्रिवलेस एलिगेशंस थे जिससे कोर्ट का टाइम वेस्ट किया जा रहा था, misuse of process of law किया जा रहा था, पब्लिसिटी के लिए किया जा रहा था। ये सारी बातें हमने कोर्ट को बताई, पिछले ऑर्डर दिखाए कि कैसे ये पिटिशनर्स हमेशा ऐसा करते आ रहे हैं और कोर्ट ने इसलिए कहा कि आपके पिटिशन कॉस्ट के साथ डिसमिस होगी और आज कोर्ट ने ओपनली कहा कि petition is dismiss, detail order आना भी बाकी है।
ये थी मेरे साथ पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट की एडवोकेट कनिका आहूजा। इन्होंने बताया कि गुरमीत ram rahim के मामले में आज हाई कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी है। अनिल कुमार, TOTAL NEWS, चंडीगढ़।